Hello everyone, I am Jyoti Jha and welcome to NCERT the mind. तो आज हम लोग पढ़ेंगे class 3 hindi Rimjhim chapter 8 bandar bant का questionanswer. तो चलिए पढ़ना स्टार्ट करते हैं। लड़ाई झगड़ा। प्रश्न है कि दोनों बिल्लियों के बीच झगड़े की जड़ क्या थी? तो क्या थी? उनके झगड़े का हल कैसे निकाला गया? ठीक है, तो ये बताना है आपको। तो उत्तर लिखेंगे कि दोनों बिल्लियों के बीच झगड़े की जड़ एक रोटी थी। क्या थी? एक रोटी थी। दोनों उस पर अपना अपना अधिकार बताकर आपस में झगड़ रही थीं। झगड़े का हल बंदर ने पूरी रोटी को खाकर निकाला। बंदर के पूरी रोटी खाने के बाद ना रोटी बची और ना ही दोनों बिल्लियों के झगड़े का कारण बचा। ठीक है, दूसरा प्रश्न है कि तुम किस किस के साथ अक्सर झगड़ते हो? तो हम अक्सर अपने से छोटों और अपने मित्रों के साथ झगड़ते हैं। ठीक है, इसके बाद है झगड़ते समय तुम क्या-क्या करते हो? तो झगड़ते समय हम एक दूसरे की खाने की चीज़ें छीनते हैं, खिलौने झपटते हैं, एक दूसरे के बाल भी पकड़ लेते हैं, कभी-कभी एक दूसरे को मार भी देते हैं। तो इस तरह से हम लोग झगड़ते हैं। ठीक है, आप भी अपने भाई बहन से झगड़ते होंगे तो कुछ इस तरह से ही झगड़ते होंगे। ठीक है, इसके बाद है जब तुम किसी से झगड़ते हो तो तुम्हारा फैसला कौन करवाता है? तो देखिए इसका हम उत्तर लिखेंगे कि जब हम झगड़ते हैं तो हमारा फैसला मम्मी करवाती है या पापा करवाते हैं, दादी दादाजी कौन करवाता है। तो ये आप अपने अकॉर्डिंग लिखेंगे कि जब आप झगड़ते हैं तो आपका सॉल्यूशन कौन करता है। ठीक है, इसके बाद है जूले। जूले तो ले में एक दूसरे से मिलने पर एक दूसरे को जूले कहते हैं। दोनों बिल्लियाँ एक दूसरे को नमस्ते कहती है। प्रश्न है कि तुम इन लोगों से मिलने पर क्या कहती हो, तुम्हारी सहेली या दोस्त? ठीक है, जब आप अपनी किसी सहेली या दोस्त से मिलते हैं तो क्या कहते हैं? सहेली दोस्त से गुड मॉर्निंग, हाय, हेलो कहते हैं। ठीक है, तुम्हारे शिक्षक से तो शिक्षक से नमस्ते या फिर गुड मॉर्निंग कहते हैं। तुम्हारी दादी या नानी से तो दादी नानी से राम राम या चरण स्पर्श कहते हैं, प्रणाम कहते हैं। ठीक है, उसके बाद है तुम्हारे बड़े भाई या बहन से तो बड़े भाई या बहन से नमस्ते या गुड मॉर्निंग कहते हैं। ठीक है, उसके बाद है प्रश्न है कि अब पता लगाओ तुम्हारे साथी कक्षा में कितने अलग-अलग तरीकों से नमस्ते कहते हैं। तो कक्षा में हमारे साथी कई तरीकों से नमस्ते कहते हैं, जैसे कि good morning, hi, hello, Ram Ram, प्रणाम, नमस्ते। तो इस तरीके से ये सारे जो है ना, इस तरीके से नमस्ते कहते हैं। ठीक है, तुम्हें क्या लगता है अगर बंदर बीच में नहीं आता तो तुम्हारी राय में रोटी किस बिल्ली को मिलनी चाहिए थी?
तो अगर बंदर बीच में नहीं आता तो हमारी राय में रोटी काली बिल्ली को मिलनी चाहिए थी। बंदर ने बिल्लियों से यह सवाल क्यों पूछा होगा कि उन्हें रोटी एक आंख से देखी थी, उसने रोटी एक आंख से देखी थी या दोनों आंखों से, एक टांग से झपटी थी या दोनों टांगों से? तो उत्तर लिखेंगे कि बंदर ने ये सवाल बिल्लियों को मूर्ख बनाने के लिए पूछे होंगे। दूसरा वह भी हो सकता है कि उसने बिल्लियों को यह विश्वास दिलाने के लिए सवाल पूछा हो कि वह ठीक न्याय करेगा। ठीक है, उसके बाद है बंदर बांट। कहानी का शीर्षक बंदर बांट क्यों है? तो कहानी का शीर्षक बंदर बांट इसलिए है क्योंकि कहानी में बंदर रोटी का बंटवारा करता है। तुम नाटक को क्या नाम देना चाहोगी? तो मैं नाटक को बिल्लियों की मूर्खता नाम देना चाहूँगी। जो शीर्षक तुमने दिया उसे सोचने का कारण बताओ। तो यह शीर्षक सोचने का कारण यह है कि दोनों बिल्लियों के लड़ने के कारण बंदर को रोटी खाने का मौका मिल गया और दोनों बिल्लियों को अपनी लड़ाई का फल मिल गया, जिस कारण उन्हें रोटी से हाथ धोना पड़ा। ठीक है, इसके बाद है माप तोल। बंदर ने रोटी बराबर बांटने के लिए तराजू का इस्तेमाल किया। तराजू का इस्तेमाल चीज़ों को तौलने के लिए करते हैं। पाठ्य पुस्तक पृष्ठ सत्तर पर दी गई चीज़ों में से किन चीज़ों को तोलकर खरीदा जाता है? ठीक है, तो आपको बताना है कि किन चीज़ों को तौल कर खरीदा जाता है। तो यहाँ पर देखिए बहुत सारे यहाँ पर दिए गए हैं चित्र। अब इसमें से बताना है आपको कि क्या चीज़ को तौला जाता है। तो जैसे कि तरबूज है, तरबूज, चावल, नारियल, संतरा, तो ये सारी चीज़ को तौले जाते हैं। तौलते वक्त एक पलड़े में तौली जाने वाली चीज़ रखी जाती है और दूसरे में तौलने के लिए बाट। बाट किस धातु या चीज़ का बना होता है? तो उत्तर लिखेंगे कि बाट लोहे, पीतल, सिल्वर, तांबे आदि धातुओं के बने होते हैं। तो बाट तोली जाने वाली चीज़ का वज़न बता बताता है। वज़न किलोग्राम या ग्राम में बताया जाता है। पता करो बाज़ार में कितने किलोग्राम या ग्राम के बट्टे मिलते हैं। फल वाले, सब्जी वाले या परचून की दुकान से पता कर सकते हो। ठीक है, तो अब देखिए इसमें जैसे कि कितने का होता है किलोग्राम या ग्राम जो होता है बट्टा जिसे कहते हैं, तो ये पचास किलो, ठीक है, दो किलो, एक किलो, पाँच सौ ग्राम, दो सौ पचास ग्राम, सौ ग्राम, पचास ग्राम, दो बीस ग्राम, दस ग्राम, ठीक है, दस किलो, तो ये सारे होते हैं।
वाह, क्या खुशबू है। बिल्लियों को रोटी की महक आ रही थी। प्रश्न है कि तुम्हें किन किन चीज़ों के पकने की महक अच्छी लगती है? तो हमें हलवा, सब्जी, जलेबी, चावल आदि चीज़ों के पकने की महक अच्छी लगती है। तो आपको किन किन चीज़ों की महक अच्छी लगती है, आप अपने अकॉर्डिंग लिखेंगे, ठीक है। उसके बाद है कि और किन किन चीज़ों की महक आती है जो खाने से जुड़ी नहीं होती है, जैसे साबुन की सुगंध, जूते की जूते की पॉलिसी गंध आदि, ठीक है। तो फिनाइल की गंध, उत्तर लिखेंगे फिनाइल की गंध, मिट्टी के तेल की गंध, गैस की दुर्गंध, पाउडर की सुगंध, क्रीम की सुगंध, फूलों की सुगंध, तो ये सारे होते हैं, ठीक है, जिससे कि महक आती है। आगे पीछे, मुझे महक मुझे महक रोटी की आती, इस वाक्य को इस तरह लिख सकते हैं, मुझे रोटी की महक आती। तुम भी इसी तरह के नीचे दिए वाक्यों के शब्दों को आगे पीछे करके लिखो। उसी खोज में मैं निकली, ठीक है, तो मैं भी उसी खोज में निकली, इसे हम इस तरीके से लिखेंगे। रखी मेज पर है वो रोटी, तो वो रोटी मेज पर रखी है। डरती थी उस तक जाने में, तो उस तक जाने में डरती थी। मैं ले जाने तुझे नहीं दूंगी, तो तुझे मैं ले जाने नहीं दूंगी, ठीक है। तो इस तरीके से लिखेंगे। जो पहले देखे उसका हक, उसका हक उसका है रोटी पर, ठीक है। तो अब देखिए इससे कैसे कैसे लिखेंगे, तो उसका है रोटी पर हक जो पहले देखे। एक और बंटवारा। अगले दिन दोनों बिल्लियों को एक तरबूज मिला। दोनों सोचने लगी इस तरबूज को कैसे बांटा जाए। तभी फिर से बंदर आ गया। आगे क्या हुआ होगा अभी आपको बताना है। तो बंदर ने कहा, तुम दोनों क्या सोच रही हो, चलो मेरे पीछे पीछे, मैं तरबूज को दोनों में बांट दूंगा। परंतु इस बार बिल्लियाँ चौकन्नी थी, वह उनकी बातों में नहीं आई। काली बिल्ली, तुम अपना काम करो, हम अपने आप बांट लेंगे। तभी सफ़ेद बिल्ली बोली कि तुम पहले भी बंटवारा करने के नाम पर चालाकी से रोटी खा गए थे, अब की बार तुम्हारी दाल नहीं गलेगी। बेचारा बंदर उदास सा मुंह बनाकर चला गया। ठीक है, तो इस तरीके से आपका प्रश्न उत्तर जो है कंप्लीट हो चुका है। तो कैसा लगा आपको पढ़ के मुझे ज़रूर बताइए। अच्छा लगा हो मेरा पढ़ाना तो मेरे channel NCERT the mind को लाइक सब्सक्राइब कीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिए ताकि NCERT से रिलेटेड हर वीडियोज़ आपके पास समय से पहुंचती रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care, thanks to watch my video.